जम्मू के राजौरी में बड़ा आतंकवादी हमला हुआ और इस हमले में हमारे तीन जवानों की शहादत की खबर सामने आ रही है।
Look, our concerns uh, about Pakistan's support for terrorism, uh, its support for cross-border attacks is well known. Um, we would hope that other countries also take uh, counter-terrorism seriously.
Pakistan जो है वो दहशतगर्दी का मरकज है।
जिला Poonch के इलाके सरनकोट में भारतीय फौजी काफिले पर हुर्रियत पसंदों के हमले का इल्जाम भी फौरन पाकिस्तान पर लगा दिया।
भारत की तरफ से ये बात की गई है कि जी पाकिस्तान ने वहाँ पर हमला किया है।
हमें इंडिया से खतरा है कि कहीं इंडिया हम पे महदूद फौजी कार्रवाई ना कर दे या फिर हमारे से मुकम्मल जंग ना कर ले। इस वक्त पाकिस्तान की गवर्नमेंट डरी हुई है, क्या कहेंगे आप?
कि अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तानी हैं।
एक बात आपको माननी पड़ेगी, बाकी सब भिखारी भीख मांगते हैं, पाकिस्तान स्टाइल से भीख मांगता है, तो फर्क है।
अच्छा। और हमारा जो जज्बा जुनून है अच्छा। वो आप आप क्या आपकी कोई बुजुर्ग भी उठ के आ जाए ना, मोदी आपसे हम कह रहे हैं एज ए पाकिस्तानी अच्छा। कि आप हमारा जज्बा जुनून हमसे नहीं छीन सकते।
शायद कश्मीर से भी इंडिया को भगा सकते हैं।
और ये इससे पहले दो तीन साल तक एक खामोश ये रहा है बॉर्डर, और ये यहीं पर रुक जाए, ये हमारी दुआ है कि ये मामला यहाँ पर रुकें और ये आगे ना बढ़ें।
Poonch जिले की तहसील सुरनकोट में दहशतगर्दों और फौज के दरमियान एनकाउंटर शुरू हो गया है।
क्या कहीं से कोई ग्रुप उठेगा और जरूर कहेगा कि जी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा।
कि हम लोग ये तो मानते हैं ना कि हमारे पास एटम बम भी है, हम लोग खुद भी एटम बम जिसे बता रही हैं कि हम लोग तो तैयार बैठे हैं, कुछ हमारे हालात इस किस्म के हर पाकिस्तानी को जिसको छेड़ो वो फटने के लिए तैयार बैठा हो।
सो पूरा एक इकोसिस्टम पाकिस्तान में मुजाहिदीन मुजाहिदीन जिहाद और ये सब कुछ तैयार हुआ और फिर वो पाकिस्तान की जड़ों में बैठ गया। और
इस बॉर्डर को पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर और एलओसी को उन्होंने दोबारा कशीदा करना है।
उसके ऊपर अगर वो ग्रुप पाकिस्तान में है या दावा किया जाता है क्या है, क्योंकि हम तो हर एक को मना कर देते हैं, यहाँ तो कोई है ही नहीं।
है ही नहीं।
दस साल तक हम उसामा बिन लादेन को खिलाते रहे और हमें पता ही नहीं था, हम इतने बेखबर लोग हैं। तो इसलिए
और वो था भी कहाँ पे, हमारे बिल्कुल जो बेस है उसके साथ है, मतलब ये चीज।
भारत क्यों पाकिस्तान को कहता है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी का मरकज़ है या epicentre of terrorism, Islamic terrorism है या टेररिज्म है? ज़्यादातर वो इस्लामिक टेररिज्म तो नहीं कहते, लेकिन टेररिज्म कहते हैं, अमेरिकन कहते हैं Islamic terrorism and all that.
ये एक बड़े तवील अरसे के बाद ये पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस तरह का वाक़यात हो रहे हैं कि मतलब एक कशीदगी जो है वो बढ़ रही है, ठीक है
ना। पाकिस्तान जियो पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, ना जियो इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, ना कभी था।
कि जो पाकिस्तान है उसको ये एपी सेंटर है टेररिज्म का, क्योंकि जितनी भी दहशतगर्दी है वो ये प्लान यहाँ पे होती है, फंड यहाँ से होती है, ट्रेस यहाँ से होती है, और पाकिस्तान के जो कनेक्शन है वो दहशतगर्द ग्रुपों से हैं।
जम्मू एरिया में पांच हमारे भाई भारतीय सेना के वीरगति को प्राप्त हो गए। आज मैं उस ऑपरेशन के बारे में आपको बताऊंगा, कल शाम से आप टेलीविजन पे सुन रहे होंगे। लेकिन इसका इलाज क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है बार बार, और मुझे क्या लगता है इसका क्या इलाज है, यह मैं आप तक बातें पहुंचाऊंगा। सबसे पहले बातचीत कर लेते हैं दोस्तों इस ऑपरेशन के बारे में। तो दोस्तों यहां पे टेररिस्ट ने एम्बुश करा आर्मी की गाड़ी को डेरा की गली पे, डेरा की गली रजौरी Poonch डिस्ट्रिक्ट जे के। ये 21 को हुआ, यानी कि कल शाम को तीन बज के पैंतालीस मिनट पे। और एक people's anti fascist front P A double F इसने क्लेम करी है रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब मैं आपको जरा बताता हूं पी ए डबल एफ की कहानी। पीपल्स एंटी फाशिस्ट फ्रंट ये पाकिस्तान ने बनाई है सेक्युलर साउंडिंग जमातें, सेक्युलर साउंडिंग तंजीमें, सेक्युलर साउंडिंग टेररिस्ट, ठीक है। अब देखिए आपको ना दो लेवल पे काम करना पड़ेगा। अगर आप दो लेवल पे काम नहीं करेंगे आप सफर करेंगे, आपके और भाई वीरगति को प्राप्त होंगे, आपको बुरी लगेगी मेरी बात, कड़वी लगेगी, लेकिन यह सच है। और यहां पे मैं ये गारंटी लेके नहीं बैठा कि मैं आपको मीठी बात ही सुनाऊंगा, मैं ज्यादातर कड़वी ही बात सुनाऊंगा आपको। मेरी बात हो सकता है आपको पसंद ना आए, लेकिन ये बात सच है। अब मैं आपको कुछ डेटा और बताता हूं, आप ध्यान से सुनिएगा, वीडियो बहुत जरूरी है। 2021 से Poonch रजौरी के एरिया में ये काफी टेररिस्ट एक्टिविटीज बढ़ गई हैं। पांच फौजी शामिल दो कप्तान दो दिन के एंटी टेरर ऑपरेशन में रजौरी के कालाकोट में वीरगति को प्राप्त हुए। दोस्तों अप्रैल और मई 2023 में हमारे 10 फौजी भाई ट्विन अटैक्स, दो अटैक हुए थे, आ, जिसमें कि 20 से 25 टेररिस्ट Poonch रजौरी एरिया में एक्टिव थे, खासतौर से पीर पंजाल के एरिया में। इन्होंने बोला है, मैं कोट कर रहा हूं lieutenant general Upendra Dwivedi, northern army commander, उन्होंने बोला है कि एक साल लगेगा टू रूट आउट टेररिज्म, वहां से बिल्कुल नस्त नाबूद करने के लिए टेररिज्म को। और आ, काफी लोगों की वहां पे जान चली गई है। यह नया हॉटस्पॉट है। अच्छा देखिए ना, ये तो एक बात हो गई दोस्तों, मैं भी इसी एरिया में था पोस्टेड, राइट। मैं फौज में था towards the end of my tenure in the फौज। ये साउथ ऑफ पीर पंजाल का एरिया है ना, एक तो नॉर्थ है एक साउथ है। तो हम लोग हम लोग हिंटरलैंड में भी थे, लेकिन हम लोग ज़्यादातर जो थे वो लाइन ऑफ कंट्रोल पे थे। और लाइन ऑफ कंट्रोल पे जो मैंने नौकरी करी और पीछे भी मैं ये मेरे जाने के बाद, मेरे जाने के कुछ साल के बाद वहां पे एक बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ था दोस्तों, और कोई भी सीनियर फौजी आपको बता देगा, ठीक है। उस ऑपरेशन का नाम था सर्प विनाश, और सर्प विनाश में सर्पों का विनाश करा गया था। हजारों दर हजारों, कोई कहते हैं पंद्रह से लेकर बीस हजार, fifteen to twenty thousand Indian army troops are deployed. और यहां से जंगल छानते हुए, वहां से जंगल छानते हुए ये चलता रहा ऑपरेशन। और इतने मिले हैं सर्प मिले हैं, इतने सर्प मिले हैं कि सर्प का विनाश करा।
दोस्तों, आपको ऑपरेशन सर्वविनाश पार्ट टू करने की आवश्यकता है और मेरी सरकार से दरखास्त है, मोदी जी से दरखास्त है कि आप अप्रूवल दीजिए। Army should do operation Sarp Vinash part two, ठीक है, अभी कर देना चाहिए इनको। आप इनको और मौका मत दीजिए, जड़ पकड़ लेंगे ये। पूरी फौज को मोबिलाइज करके एक तरफ से और दूसरी तरफ से काट छान के पूरा साफ। ये बिल्कुल सर्वविनाश पार्ट टू का ये बिल्कुल एप्ट और अप्रोप्रिएट टाइम है दोस्तों। एक तो ये बताना चाहता हूं। दूसरी चीज ये है कि ये सब तो एक तरफ कश्मीर में टेररिस्ट अटैक हो रहे हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान ये क्लेम कर रहा है कि उसके पास सबूत है कि भारत ने मिलिटेंट ग्रुप या टेरर ग्रुप्स को फाइनेंस करा है।
हाँ सामने कैमरे में, कैमरे में, एक मिनट, उधर उधर उधर, हाँ
मोदी को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि मोदी तुम्हारी नस्लें जो वो भी हमें पाकिस्तानियों को भूल नहीं सकती। आप एक चाय बेचने वाले उस अपनी औकात के मुताबिक बात करें। और दूसरा, दूध मांगेंगे दूध देंगे, खीर मांगेंगे खीर देंगे, कश्मीर मांगोगे तो हम चीर देंगे, चीर देंगे मोदी इंशाल्लाह।
अच्छा, लेकिन लेकिन मेरी बात सुने, इधर है, आपने कहा, देखिए आपने चाय वाले की बात की, ये तो उनकी एक समझ जर्नी रही है कि वो वो
जी वो एक उसकी सोच छोटी है, एक उसकी सोच कप जैसी है, वो इतने गवर्नमेंट का कैसे संभाल रहा है, उसका ज़मीर बहुत छोटा सा है।
उसने अपने मुल्क को दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बना दिया, अपनी करेंसी को मजबूत किया, कश्मीर को किस तरह से उसने पाकिस्तान देखता रह गया, वो कश्मीर ले गए, ये सारी अचीवमेंट है। एक सौ चार और दुनिया के सबसे फेमस लीडर में उनका नाम आ रहा है, आप कैसे चैलेंज कर सकते हैं?
ये भी है, कुछ बातें हैं जो हमारे मुल्क में भी है, हमारे हुक्मरानों में भी है, ठीक है ना।
हाँ
लिहाजा जो कश्मीर का मसला है।
और ये याद रखिएगा कि आप क्या आपके आने वाली नस्लें भी पाकिस्तान को ऐसे नहीं छीन सकती।
हम्म हाँ
रहा कश्मीर का मसला, तो कश्मीर के लिहाज से कश्मीर हमारी शारग है।
हाँ जी, अच्छा,
तो शारग जो होती है वो इंसान के लिए बहुत पार्ट ऑफ जो इंसान का पूरा जिस्म होता है उसका बहुत एक मेन हिस्सा है। इसमें हमारी सांस चल रही है, तो आप हमसे हमारी सांस को खींचें ये हमसे बर्दाश्त नहीं होगा।
हम्म हाँ, अब तो उन्होंने कर लिया ना, अब क्या करना है?
लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम अपने पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, मौजूदा गवर्नमेंट है,
उन्होंने हम हर पाकिस्तानी कहता हमारे पास एटम बॉम्ब है, हर चलता फिरता पाकिस्तानी एक एटम बॉम्ब है, तो है ना, है ना, हर पाकिस्तानी चलता फिरता एटॉमिक बॉम्ब है, एटम बॉम्ब, हाँ जी, एटम
अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जज्बा ही एटम बॉम्ब है, हमारा जज्बा ही।
बिल्कुल ऐसे ही है।
बॉम्ब, तो वो तो चैलेंज कर रहे हैं कि कोई ताकत नहीं वापस ला सकती।
इंशाल्लाह क्यों नहीं, हम इंशाल्लाह लाएंगे, ये यूथ लाएगी, नौजवान लाएंगे, हमारे जज्बात को कोई मजरूह नहीं करता।
एक करके जनरल आसिम मुनीर की बातों को झूठ अभी आपके सामने लाता हूं, एक एक बात का झूठ सामने लाता हूं। आप कह रहे हो पाकिस्तान बहुत अहम है फ्रॉम जियो पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव, बताएंगे कैसे? You are important because Afghanistan is next door.
समझ गए? और जब से अमेरिकन ने अफगानिस्तान में अपना इंटरेस्ट खोया है और अमेरिकन ने मना कर दिया कि हम अफगानिस्तान से जा रहे हैं, तो भाई साहब कोई हेड ऑफ स्टेट आपके यहां आने के लिए तैयार नहीं है। यूएस का प्रेसिडेंट इंडिया आता है, आप तरले करते हैं उसके कि एक घंटे के लिए रुक जाओ, आप बड़ा कोई नहीं। सऊदी अरब का क्राउन प्रिंस आता है इंडिया, आप उसके पैर छूते हैं, कहते हैं मालिक तीस सेकंड के लिए जरा बस टच डाउन करके ऐसे सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम चले जाना। नो, कह रहा नो। कौन आता आपके यहां? बड़े जियो पॉलिटिकल, बड़े जियो फलाना जियो। ये पाकिस्तानियों ने अपने बच्चों को झूठ बोल रखा है दोस्तों, पिचहत्तर छिहत्तर साल से अपने बच्चों को झूठ बोल रखा है। और इसके ऊपर एक शेर है, ठीक है, पाकिस्तान बहुत अहम है ये उसका वहम है। ये शेर कुछ और था, मैंने तोड़ मरोड़ के पाकिस्तान में जोड़ दिया कि पाकिस्तान बहुत अहम है ये उसका वहम है, है जी। और जियो इकोनॉमिक्स, बातें देखो इन गरीबों की, बातें देखो भाई कि जियो इकोनॉमिक्स में पाकिस्तान जो है बड़ा तीर तुक्का। यार मैं वही बात तुमसे दोबारा पूछता हूं, अगर तुम इतने अहम हो और तुम्हारे बिना सांसें नहीं चलती लोगों की, तो तुम टके टके के लिए क्यों दर बदर ठोकरें खाते हो यार? ये तो समझाओ मुझे।
जो सारा पिछले 10, 12, 15 साल में लिटरेचर लिखा गया, थिंक टैंक्स की रिपोर्ट आई, वो जो एक नैरेटिव बना, उस नैरेटिव ने ये एस्टैब्लिश किया कि जी पाकिस्तान जो है वो जहादी जमातों को और दहशतगर्द जमातों को स्पॉन्सर करता रहा और सपोर्ट करता रहा। अब यहाँ पे इंटरनल पाकिस्तान की भी लड़ाई आती है और जहाँ पे सियासी जमातें हैं उनकी एक और अप्रोच थी मिलिट्री लीडरशिप की कि ये हमें ये जो है ना अप्रोच बंद करनी पड़ेगी और, और हमें ये सारा सिलसिला बंद करना पड़ेगा अगर हमने वाकई भारत के साथ और इस तरह चीज़ें चलानी है तो। अगर हमने इंटरनेशनल इसी तरह आइसोलेट होंगे, अगर हमने ये दोगली पॉलिसी बंद ना की और हम ये जो मुजाहिदीन भेजते हैं ये बंद करें, हमारे कंट्रोल में चीज़ें होनी चाहिए। इंडिया के हाथ में ये टर्मिनोलॉजीज, ये सारी चीज़ें आ गई हैं। इंडिया जो है वो कश्मीर के अंदर एक जो पूरी की पूरी फ्रीडम स्ट्रगल जो थी उसको उन्होंने क्या किया, उसने कहा कि इसको ऐसे करो कि लेबल कर दो कि जी ये दहशतगर्दी है, क्योंकि इंडिया एक सॉवरन मुल्क है, ये पाकिस्तान है। और जब हुआ क्या कि जब पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ मिलके जो है वो दहशतगर्द जमातों से लड़ने की प्लानिंग हुई सारी, तो अमेरिकन को कंप्लेन शुरू हो गई, वेस्ट को कंप्लेन शुरू हो गई कि ये हमारे साथ क्या कर रहे हैं, हमारे खर्चा भी हो रहा है और हमारे साथ जो है वो समझ रहे कि पाकिस्तान जो है वो मुखलिस नहीं है और पाकिस्तान जो है वो is running with the hare and hunting with the hound वाला सीन है और इसको हमें देखना है। और फिर कई लोगों ने किताबें लिखी, फाइटिंग द रॉन्ग एनिमी, मतलब असल दुश्मन तो पाकिस्तान है, बहुत कुछ और भी लिखा गया। ये ये दहशतगर्दी जो है ना इनसो इनको बंद करें, नहीं तो फिर इंटरनेशनल आइसोलेशन के लिए तैयार हों। तो ये अब इंडिया ने सारे इकोसिस्टम जो पाकिस्तान में था उसका फ़ायदा लिया, कश्मीर जो मुजाहिदीन थे उनको दहशतगर्द करार दे दिया। इंटरनेशनल कम्युनिटी को उन्होंने कहा जी कि आप अगर आर्म्ड जो मुसल्ह गिरोह हैं, अगर आप उनको दहशतगर्द कहते हैं तो फिर इनको भी कहें, फिर सारी दुनिया को मानना पड़ा और पाकिस्तान जो है वो उसको इस सारे प्रोसेस से निकलते निकलते बहुत ज़्यादा टाइम लग गया और अभी भी हम पूरी तरह उन चीज़ों से नहीं निकले। और जो कश्मीर के रिलेटेड है, अब हम पाक, अब बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं या पाकिस्तान की सियासी जमातें जो हैं वो ज़्यादा अर्सा तो खामोश रहते हैं इस तरह की चीज़ों में, क्योंकि पाकिस्तान में सिविल मिलिट्री मसाइल रहते हैं। जब ये लोग अपोजिशन में आते हैं तो ये मिलिट्री पे तनकीद करते हैं कि आपने मुजाहिदीन और ये सारे जहादी वगैरह रखे हुए थे और रखे हुए हैं और ये सारा कुछ, और इस्लामिक जो जमातें हैं या इस्लामिक गिरोह हैं उनके ऊपर ये हाथ रखते हैं फ़ौज, और जब आप हुकूमत में आते हैं तो फिर वो सारा टाइम डिफेंड करते रहते हैं।